Hello guys, welcome back to your YouTube channel SKM study. मैं हूं आपका एजुकेटर शिव मिश्रा, आपका स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल SKM study पर। है गुरुदेव कहाँ थे आप? हम तो आपके दिल में यार, आप लोग का पता नहीं चल रहा। नहीं गुरुदेव, हमारा एग्जाम चल रहा है, बस ऐसे एग्जाम देते रहिएगा, परेशान मत होइएगा यार, दुनिया है, परेशान करते रहेंगे। यहाँ पे तमाम लोग मिलेंगे, कहेंगे ये कर लो वो कर लो, ये तीर चला दो वो तो चला दो। नहीं सर, ऐसा कुछ भी नहीं करना है, हमें अपने दम पे जो करना है सर करना है, मेहनत करनी है, एकदम चिपक के मेहनत करना है। जैसे सर हमारे बाप माँ बाप दिन भर मेहनत करते ना, हमें भी सर मेहनत करना पड़ेगा। हमें ये नहीं देखना कोई इंसान क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है, हमें उससे कोई लेना देना नहीं। हम क्या कर रहे हैं, हमें क्या करना चाहिए, केवल इसी बात पर हमें फोकस करना चाहिए और फोकस रहना चाहिए। और मैं आशा करता हूं कि आप लोग अपनी जिम्मेदारी समझेंगे और भरपूर पढ़ाई करेंगे, मेहनत करेंगे, जबरदस्त मेहनत करेंगे और कुछ चाहिए भी नहीं सर, ठीक ना। चलिए सर, यहाँ पर लेके आए आप सभी के लिए हाफ ईयरली जो अर्धवार्षिक परीक्षा का पेपर चल रहा है, हम उसकी सीरीज में हिंदी का भी नहीं दिए थे, फिजिक्स दे दिए हैं, केमिस्ट्री दे दिए हैं, बायोलॉजी दे दी है, इंग्लिश दे दी है, लेकिन हिंदी का भी बचा हुआ है। तो हिंदी का आज ये पेपर है जो कि कक्षा बारहवीं के लिए पेपर कोड तो यहाँ पे हाँ ए बटे तीस यहाँ पे सॉरी तीस हजार पेपर कोड है, ये देख लीजिएगा, ठीक है ना। हालांकि ए बयालीस भी दिया था मैंने, तो ये इतना है। समय तीन घंटे पंद्रह मिनट का। अच्छा एक चीज आपको पता है, मैं आपको बताऊंगा, पेपर के मामले में परेशान मत होना, SKM study number one था, है, रहेगा। केवल आपके प्यार की वजह से आपसे रिक्वेस्ट है हाथ जोड़ के कि यही प्यार बनाए रखिएगा, यही भरोसा बनाए रखिएगा। आपको मिलेंगी मार्केट में बहुत सारी चीजें मिलेंगी, लेकिन ये है कि आप पढ़िए, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सिलेबस आप हर जगह पढ़िए सर। पेपर के लिए सर हमारे ऊपर भरोसा कीजिए, पिछले चार सालों का वेल एक्सपीरियंस आपको हम आपके साथ साझा करने वाले हैं। पेपर मेथड, टिप्स, ट्रिक्स कैसे सॉल्व करना है, कैसे लिखना है, कैसे क्या आएगा, ये सारी बातें सर आपके साथ साझा करेंगे और आप अपनी तैयारी को बेहतरीन बनाइए, बाकी कुछ भी नहीं चाहिए, ठीक है ना सर। चलिए यहाँ से निर्देश दिए कि प्रारंभ के जो पंद्रह मिनट है आपको प्रश्न पत्र पढ़ने के निर्धारित हैं और यह प्रश्न पत्र दो खंडों क ख में क्या विभाजित है और दोनों खंडों के सभी प्रश्नों का उत्तर देना क्या रहेगा, अनिवार्य रहेगा। सबसे पहले यहाँ पे सर क्या है, खंड क रहेगा। सर जो खंड क रहेगा ये पचास अंकों का यानी पचास नंबर में क्या रहेगा सर, डिवाइड रहने वाला है, ये आपका पचास नंबर का रहेगा, ठीक है। सबसे पहले अगर हम बात करें सर, इसमें आपका बहुविकल्पीय प्रश्न आएगा। क्या आएगा सर जी, बहुविकल्पीय प्रश्न आएगा। यहाँ पे सबसे पहला प्रश्न है कि नीचे दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर का विकल्प का चयन करके लिखिए।
पहला है क वाला, रॉबर्ट नर्सिंग होम में, रॉबर्ट नर्सिंग होम में रचना की विधा है, रचना की विधा है। तो देखिएगा ये रचना, रचना विधा मतलब क्या होता है? प्रकार होता है। क्या होता है? प्रकार होता है। एक बात मेरी याद रखिएगा, मैंने इसको जल्दबाजी में सॉल्व किया है तो देन अगर एक आध मिस्टेक भी हो जाए तो इसके लिए माफी चाहते हैं, ठीक ना। और अपना देख लीजिएगा, आप खुद से मिलाइएगा और जो मैं यहाँ पे आंसर दे रहा हूँ इसको भी थोड़ा आप कलेक्ट करिएगा। तो यहाँ पे कहानी है, नाटक है, रेखा चित्र है या फिर रिपोर्ताज है। मेरे हिसाब से रिपोर्ताज होना चाहिए कि आपके हिसाब से क्या होना चाहिए, क्या राइट आंसर है, आप उसको मेंशन कर सकते हैं, ठीक है ना। अगला यहाँ पे है आपका ख वाला, छायावाद उत्तर काल के लेखक हैं। सर छायावाद उत्तर काल के लेखक कौन है सर जी? क्या श्याम सुंदर दास हैं या विद्या निवास मिश्र है? देख लेते हैं हम लोग, ठीक है ना। छायावाद उत्तर काल के कवि कौन है? तो यहाँ पे दे दे रहा है, नाम यहाँ पे लिखवा दे रहे हैं, जैसे कि यहाँ पे है आपके, मैं लिख दे रहा हूँ, ठीक है ना। इन्होंने क्या लगाया? श्याम सुंदर दास, विद्या निवास मिश्र। हम्म? जी हाँ बिल्कुल, विद्या निवास मिश्र कौन है यहाँ पे? विद्या निवास मिश्र जो है ये आपके कौन है? छायावादोत्तर काल काल के कवि माने जाते हैं। लेकिन यहाँ पे अगर देख देखा जाए तो इन्होंने श्याम सुंदर दास माना है, जो कि आपके क्या है? गलत है, ठीक है ना। अगला यहाँ पे है ग वाला, चलिए सर जी ग वाला देखिएगा क्या है यहाँ पे, हिंदी प्रगतिशील लेखक संघ की प्रथम अधिवेशन कब हुआ था? 1936 ईस्वी में प्रथम अधिवेशन हुआ था। अगला यहाँ पे शिक्षा का उद्देश्य निबंध किस निबंध संग्रह से संकलित है? जो शिक्षा का उद्देश्य है शिक्षा और संस्कृति से लिया गया। कहाँ से लिया गया है? शिक्षा और संस्कृति से। अगला है निर्मला किस विधा की रचना है? तो जो सर निर्मला है यह एक उपन्यास है। क्या है? उपन्यास। क्या है यह? एक उपन्यास। अब एक चीज याद रखना, यहाँ पे सर आया है सर विधा। विधा का मतलब क्या होता है सर? प्रकार होता है। क्या होता है? प्रकार होता है। अगला यहाँ पे दूसरे का क है प्रश्न। दूसरे का क प्रश्न सर क्या है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। नीचे दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प का चयन करना है। क वाला प्रश्न है यहाँ पे, कामायनी में श्रद्धा सर्ग किस सर्ग से लिया गया है? तो चिंता सर्ग से लिया गया है। कामायनी में जो श्रद्धा सर्ग है कहाँ से लिया गया है? चिंता सर्ग से लिया गया है। अगला यहाँ पे पंत जी की प्रगतिवादी रचना मानी जाती है युगांत। क्या मानी जाती है? युगांत। अगला है हरिवंश पुराण के रचनाकार हैं, तो हरिवंश जो पुराण रचनाकार हैं वो देवसेन के हैं। किसके सर? देवसेन के हैं। अगले दो का आंसर आप खुद दीजिएगा यहाँ पे।
भिखारी दास कवि कौन है? और कवि हैं भक्ति काल के, आदि काल के, रीति काल के, आधुनिक काल के, और यहाँ पे भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे नहीं मिला था? सुमित्रा नंदन पंत, रामधारी सिंह दिनकर, मैथिली शरण गुप्त या महादेवी वर्मा को। महादेवी वर्मा को ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था, ठीक ना? और एक यामा था, किस पर सर? यामा रचना है, ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट वाली और ये फ़ेमस रचना है। अगला देखेंगे आपके half yearly पेपर में आया हुआ है, ये तो आपको बहुत ही सिंपल में आया हुआ है, बहुत ही सिंपल है। हम आपको थोड़ा करने का तरीका बता दे रहे हैं, यहाँ पे देखिएगा ये क्या है, half yearly पेपर बना हुआ है। दिए गए गद्यांश पर आधारित इनके प्रश्न को उत्तर दीजिए सर, दस नंबर का है। सर है क्या यहाँ पे? धरती माता कोख में जो अमूल्य निधियाँ भरी हैं, जिनके कारण वह वसुंधरा कहलाती हैं, उससे कौन परिचित ना होना चाहेगा? लाखों करोड़ वर्षों से अनेक प्रकार की धातुओं को पृथ्वी के गर्भ में पोषण मिला है, दिन रात बहने वाली नदियों ने पहाड़ों को पोषण मिला है। हाँ और पीस पीस कर अगणित प्रकार की मिट्टियों से पृथ्वी की देह को सजाया है। ठीक है ना? हमारे भावी आर्थिक अभ्युदय के लिए इन सब की जाँच पड़ताल करना क्या है? आवश्यक है। सबसे पहले यहाँ पे क्या है आपका पहला प्रश्न, देखिए मैं आपको बता रहा हूँ। उपयुक्त गद्यांश के पाठ और लेखक का नाम लिखिए। सबसे ऊपर आएँगे पहले तो यहाँ पे एक चीज़ देखेंगे, वो क्या देखेंगे सर ये? धरती माता। क्या देखेंगे? धरती माता। और क्या देखेंगे? पृथ्वी। जब ये शब्द बार बार आए तो इसके द्वारा किसका निर्माण होता है भैया? राष्ट्र का निर्माण होता है। तो ये कहाँ से लिया गया है? राष्ट्र के स्वरूप से लिया गया है। किसके? राष्ट्र के स्वरूप से। और राष्ट्र के स्वरूप के लेखक का नाम क्या है? रावा। रा मतलब राष्ट्र का स्वरूप, वा मतलब वासुदेव शरण अग्रवाल। वासुदेव शरण अग्रवाल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? वासुदेव शरण अग्रवाल हो जाएगा। That's the point, note कर लीजिएगा। अगला है यहाँ पे रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। जो रेखांकित अंश है इसको सेम टू सेम छाप दीजिए या बढ़ा चढ़ा के लिख दीजिएगा, और कोई दिक्कत नहीं है। अगला है यहाँ पे, दिन रात बहने वाली नदियों ने किस प्रकार से पृथ्वी की देह को सजाया है? तो देखेंगे यहाँ पे, दिन रात बहने वाली नदियों ने, दिन रात बहने वाली नदियों ने, ये थोड़ा सा यहाँ पे मिस्टेक है, दिन रात बहने वाली नदियों ने पहाड़ों को, पहाड़ों को, यहाँ पे क्या रहेगा? पहाड़ों को पीस पीस कर अगणित प्रकार की मिट्टियों से पृथ्वी की देह को सजाया है। यहाँ प्रिंटिंग मिस्टेक है, ठीक है ना, ये तो ये सुधार लीजिएगा। अगला देखना यहाँ पे है आपका, अमूल्य निधियाँ कहाँ भरी हैं? अमूल्य निधियाँ कहाँ भरी है? धरती माता की कोख में। ऊपर देखिए अमूल्य निधियाँ कहाँ भरी हैं यहाँ पे, तो धरती माता की कोख में अमूल्य निधियाँ भरी हैं। धरती माता की कोख में अमूल्य निधियाँ भरी हैं।
अगला है यहाँ पे, पृथ्वी को वसुंधरा क्यों कहते हैं? क्योंकि धरती माता कोख में अमूल्य निधियाँ भरी हैं, जिसके कारण धरती माता वसुंधरा कहलाती है। देखिए ये लिखेंगे, धरती माता कोख में अमूल्य निधियाँ भरी हैं, जिनके कारण वसुंधरा कहलाती है। ये इसका क्या हो जाएगा? एग्जैक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद अथवा में करके आया है, ये आप छाप सकते हैं यहाँ पे पूरा पूरा है। फिर आपका आएगा क्या पद्यांश, ये लज्जाशील पथिक महिला जो कहीं दृष्टि आवे होने देना विकृत बसना न वसना तो न तू सुंदरी को थोड़ी जो थोड़ी सी श्रमित वह हो गोद ले श्रांति खोना, होठों की और कमल की मुख की मानताएं मिटाना, कोई क्लांता कृषक ललना जो खेत में दुखावे धीरे धीरे परस उसकी क्लांति मिटाना, जाता कोई जलद जल्द यदि हो वे में उसे ला छाया द्वारा सूचित करना तब तो भूतांगना को। ये मैंने कई बार आपको पेपर में सॉल्व कराया है और वही चीज यहाँ पे दिया हुआ है। इसीलिए कहते हैं भाई साहब SKM study भरोसेमंद पेपर के मामले में था, है, रहेगा। बस आप लोगों का प्यार चाहिए और कुछ नहीं चाहिए सर। फिर अथवा में करके ये सॉल्व कर लीजिएगा, आया हुआ है, ठीक ना। फिर यहाँ पे आपके लेखक आए हैं, याद कर लीजिएगा, यही आपके half yearly paper में आएगा। डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी, डॉक्टर वासुदेव अग्रवाल, कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर और कवि में जयशंकर अयोध्या और मैथिली शरण बस यही तैयार करिएगा, इससे बाहर आपका अर्धवार्षिक पेपर में नहीं आएगा। मैं कह रहा हूँ ना, नहीं आएगा तो नहीं आएगा। उसके बाद यहाँ पे पंचलाइट और ध्रुव यात्रा कहानी का उद्देश्य पर प्रकाश डालिए, बहादुर अथवा दिल, दिल बहादुर। अरे भैया दिल बहादुर कहाँ है? बहादुर अथवा यहाँ पे पंचलाइट दे देगा, यहाँ पे दे देगा बहादुर कहानी के नायक दिल बहादुर का चरित्र चित्रण कीजिए। कोई दिक्कत मतलब दिल बहादुर का मतलब है जो दिल से बहुत बहादुर है, यानी कि जहाँ पे काम करता था उसके घर वाले मारते पीटते थे तब भी ये बढ़िया काम करता था। फिर यहाँ पे आपका खंड काव्य आएगा, ठीक है ना, आप इसको कर लीजिएगा स्ववर्णित खंड काव्य, आप अपने जिले के अनुसार करेंगे। फिर खंड का संस्कृत का गद्यांश और पद्यांश आएगा, यहाँ पे देख लीजिए, ये गद्यांश और पद्यांश तैयार कर लीजिएगा। फिर यहाँ पे आपके लोकोक्तियाँ मुहावरे आएंगे, गु-, गुलर का फूल होगा, आगे हाथ ना पीछे पगहा, अपना उल्लू सीधा करना, ऊंट के मुंह में जीरा। फिर आपका अपठित गद्यांश आएगा, आप देखते सकते हैं अपठित गद्यांश को यहाँ पे, ठीक है ना, ये कर लेंगे यार, अपठित गद्य-, गद्यांश कुछ नहीं है। फिर यहाँ पे आपके आने वाला शब्द युग्म, शब्द युग्म देख लेंगे, पंथ और पंथ, स्वर्ण और सवर्ण। हाँ, फिर दो, दो का अर्थ लिखना है, काल, गुरु और अंक। ईश्वर में आस्था रखने वाले को क्या बोलते हैं? आस्तिक बोलते हैं। और जो कभी बूढ़ा ना हो, अजर, युवा, चिर, जवा या अवृद्ध। और फिर यहाँ पे हो आपका दो वाक्य शुद्ध करके लिखना है। फिर यहाँ पे रस छंद अलंकार आया हुआ है, आप करने के लिए देख सकते हैं कि श्रृंगार अथवा करुण रस, अनुप्रास अथवा उपमा अलंकार, दोहा अथवा कुंडलियां छंद का लक्षण से तो उदाहरण लिखिए। फिर यहाँ पे आपका पत्र लेखन आया हुआ है, क्या आया हुआ है? पत्र लेखन। किस पर आया हुआ है? अपने नगर में बाढ़, बाढ़ एवं घनघोर वर्षा के बाद जल भराव के का, भराव एवं गंदगी के कारण संक्रामक रोग फैलने की आशंका को ध्यान में रखते हुए जिला अधिकारी के पत्र अथवा में किसी महाविद्यालय में कनिष्ठ लिपिक के पदों पर नियुक्ति हेतु विद्यालय प्रबंधक के नाम पर एक आवेदन पत्र लिखिए। फिर यहाँ पे जो आया है वो आपका निबंध लेखन है, ठीक है ना, नौ नंबर का है। भारत में आतंकवाद समस्या समाधान विज्ञान, शिक्षा और पर्यावरण प्रदूषण, तो ये है आपका। तो आप इस पेपर तैयार कर लीजिएगा, ये हाफ ईयरली का पेपर है, अर्धवार्षिक का। देखिएगा बहुत ज़्यादा नहीं है, आपका दो तीन सेट प्रोवाइड कर देंगे, इतने में काम हो जाएगा। अगर आपका बहुत ज़्यादा डिमांड है तो बताइएगा और मैं आपको एक आध दो सेट दे दूंगा। बाकी सॉल्व करके पढ़ के जाइएगा अपने बोर्ड एग्जाम को देने के लिए हाफ ईयरली का। कोई टेंशन नहीं लेना है, कोई दिक्कत नहीं आएगा, ठीक है ना। और बस अपना आराम से मस्त पढ़िए, कोई चिंता नहीं होनी चाहिए। और रही बात बोर्ड एग्जाम की, तो वो मैं तैयारी तैयारी आपका करवा दूंगा, गारंटी एक जो आपको मैं पेपर दे दूंगा सर, हंड्रेड परसेंट फंसेगा। ओके दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद, टेक केयर, बाय बाय।